Hello everyone and welcome back to Magnet Brains. मैं हूँ Saloni Rajput, आपकी Maths Expert और आज मैं आपको पढ़ाने जा रही हूँ Line Segment और Line Segment क्या होता है, कैसे form होता है, का use होता है यह सारी बाते हम आज के lecture में cover करेंगे मैं बता दूँ कि पिछली lecture में मैंने आपको point के बारे में बताया था कि point क्या होता है, कैसे form होता है, क्या क्या चीज़े होती है जिससे हमें पता चलता है, point कैसे दिखता है और point हमें क्या बताता है, point हमें location बताता है यह बात ध्यान रखेगा सो हम पढ़ रहे हैं Class 6 Maths का chapter जिसका नाम है Basic Geometrical Ideas और यह chapter हम पढ़ रहे हैं आपकी NCRT बुक के हिसाब से देख लेते हैं, line segment के बारे में बुक में क्या लिखा हुआ है लिखा हुआ है, fold a piece of paper and unfold it एक paper को क्या करो, आप fold करो और उसको फिर से unfold कर दो यानि वापस से खोल लो उसको Do you see a fold? क्या आपको वहाँ पर ऐसा दिखेगा क्या आपने कहां से fold किया था? This gives the idea of line segment It has two endpoints, A and B कैसा होता है? एक हमने for example paper लिया यह हमारा paper इस paper को हमने क्या किया? यहाँ बीच में से fold करा तो वो paper क्या है? इस type से fold होने के बाद जब हम खोलेंगे तो इस type से बीच में क्या होगी? line बन जाएगी उसमें यानि कि हमें दिखेगा कि यहाँ से हमने उस paper को fold किया था तो यह जो line बन रही है न यह line ही क्या क्या लाता है? यह जो line बनी बीच में यह कहलाती है line segment क्यों इसको line ना बोलके line segment बोल रहे है क्योंकि यह यहाँ पर आके खतम हो रही है यहाँ पर इधर खतम हो रही है यहाँ इधर खतम हो रही है इसका मतलग यह क्या है line segment तो आपको क्या पता चल रहा है line segment से? कि line segment यह ऐसी line होती है जो खतम हो जाती है यानि कि वो ऐसा नहीं कि चलती जा रही है, चलती जा रही है, यह हमें यहाँ पेपर से पता चला आंगे देखे, it has two end points A and B, जहाँ खतम हो रही है वो end point कहलाएंगे यह एक point है, यहाँ एक दूसरा point है, तो A और B क्या हो जाएंगे इसके end point end point मतलब line end हो रही है, खतम हो रही है जहाँ पर आंगे देखे, take a thin thread, एक धागा लीजिए, बिल्कुल पतला सा hold it two ends and stretches, दोनों तरफ से उसको पकड़ के क्या करी है, उसको खीचिए without a slack, और उसमें क्या है, धील नहीं आना चाहिए, एकड़म एकटा खीच के रखिए, ताकि वो एकड़म straight हो, it represents a line segment, तो अब वो धागा भी क्या represent कर रहे है, line segment, एकड़म straight है, खिचा हुआ, डील बिल्कुल नहीं है उसमें, और एक point उसका यहां है, दूसरा point इस हाथ में है, तो वो क्या होंगे, उसके end points होंगे, तो ये भी हमें क्या बताता है, कि वो एक line segment को दिखा, दर्शा रहा है, the ends, held by the hands are the end points of the line segment, और जो हम हाथ से धागा पकड़े थे, तो दोनों जो आखरी end थे, वो क्या होंगे, इस line segment के ends कहलाएंगे, next देखिए, the following are some models of line segment, ये आपकी NCIT book में ही दिये है, कुछ NCIT, क्या models, an edge of book, book की edge, अब book की edge क्या होती है, वो जो lines हमें book में दिखती है, ये, ये, ये जो lines है book में, ये क्या है, एक तरीके से line segments है, ये, क्योंकि कहीं ना कहीं ज line segment के end point ये हो गए, इस line segment के end point ये और ये है, इस line segment के end point ये दोनो है, इसके ये दोनो, इसके ये दोनो, and so on, क्योंकि line end हो रही है, दो end points है, एक line के, तो उस हम line को क्या बोल रहे है, line segment बोल रहे है, आँगे, और tube light, tube light में देखिए, straight line देख रही है ये आपको, और ये खत हो रही हैं दोनों तरफ तो यह क्या है? Line segments हैं आंगे यह देखिए Post Card Post Card भी कैसे बना है? Line segment से बना हुआ है इनको line ना बोलके line segment क्यों बोला हमने? अभी हमें नहीं पता line में क्या अंतर है फिर पर हमें यह पता चल गया कि सिर्फ line नहीं बोल रहे हम इसको line segment बोल रहे हैं याने कि एक यह straight line तो है और उसमें क्या है? दोनों तरफ वो end हो रही है कही न कहीं जाके तो यह क्या हो रहा है? Line segment कहला रहा है आंगे बढ़ते हैं यहां देखिए एक और यहां पर figure दिया हुआ है इससे आपको बहतर समझ में आएगा यह जो यहां से यहां तक जा रही है और बीच में से मैं उसको इन दो points पे काट दू और इतनी line ले लूँ एक end point A हो जाएगा दूसरा end point B हो जाएगा तो यह जो कटा हुआ हिस्सा है जिसके दो end point है वो क्या कहला रहा है line segment कहला रहा है यह line segment नहीं कहला रहा क्योंकि यह क्या है end नहीं है इसका यह arrow बने हुए है इसका मतलब यह तो जाती जा रही है इस तरफ से उधर जा रही है end points नहीं है कि यह खतम नहीं हो रही पर यहाँ पर यह है खतम हो रही है A पर और B पर इसलिए इसको हम बोल रहे है Line Segment आंगे देखते हैं और क्या दिया है Line Segment के बारे में आपकी book में तो लिखा हुआ है Try to find more example for the line segment from your surrounding आपके आजपास से आप Line Segment के और भी example देखिए तो यहाँ पर जो ceiling होती है अपने घर की उपर छट वहाँ पर भी lines बनी होती है तो यह भी क्या है Line Segment के example है क्योंकि ऐसा तो होतो नहीं जाते ही जा रही है यह line जाती ही जा रही नहीं एक नहीं पॉइंट पर जाके खतम होती ही है है ना ऐसे ही और कोई table होगी बिल्कुल rectangular shape की है ना तो उसमें की जो lines होगी edges होगी वो line segment को बताएंगी आपकी जो pencil है अगर बिल्कुल straight है तो उसमें जो line है वो क्या है line segment दिखाती है box pencil box की edges ऐसे बहुत सारे हैं जो हमें lines बताते हैं line segment है ना ऐसी line इसके दो end point होते हो आंगे देखिए mark any two points a b on a sheet of paper try to connect a to b by the all possible outcomes याने कि हमको 2 points mark करना है paper पे यह मैंने 1 point mark किया a दूसरा point mark किया b अब a से b तक जाने के मैं को सारे रास्ते यहां पर दिखाना है तो देखो मैं गई a से लेके ऐसे करके b पे फिर एक बार मैं a से b तक इस position से गई फिर एक बार मैं ऐसे लहराते लहराते b तक पहुची हूँ एक बार मैं कैसे पहुची हूँ यह फिर यह फिर यह तो यानि कि बहुत सारे तरीके हो सकते हैं एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट तक जाने के पर अगर कोई कहे आप से क्या कहे आप से कि what is the shortest route from A to B याने A से B तक जाने का सबसे छोटा रास्ता क्या है तो क्या होगा A से B तक जाने के लिए यहां देखिए सबसे छोटा रास्ता यह है क्या यहां बिलकुल सीधा सीधा अगर आप चलके जाओगे तो बहुत जल्दी पहुचोगे घूम कर जाओगे तो थोड़ा बड़ा turn होगा पीछे से घूम कर पीछे से पहुचोगे तो और बड़ा turn होगा यहां जूलते हुए फिर उपर फिर जूलते हुए ऐसे जाओगे तो और बड़ा turn होगा कहने का मतलब किसी भी एक point से किसी भी दूसरे point तक जाने के लिए सबसे छोटा रास्ता क्या होता है बिलकुल straight line में हम अगर जाते चले जाएं तो और यह जो straight line बन रही है इसके क्या है इसके दो end points है एक यह end हो रहा है यहां पे line एक यह end हो रही है तो यानि कि यह जो a से b तक का shortest route हमें यह जो line बता रही है यह क्या है actually line segment है क्योंकि इसके दो end points है a और b देखें तो what is the shortest route from a to b तो यह जो line segment बना है इससे b तक वो shortest route है इससे b तक जाने के लिए आंगे देखें दिस इस the shortest join of point a to b shown here in line segment जैसे यहां हमने दिखाया है इसको हम क्या बोलते है या तो आप इसको a b से बोल सकते हो या फिर b a बोल सकते हो कुछ भी बोल सकते हो यहां से वाए है वहां से यहां आंगे देखिए it is denoted यह हो गया the point a and b are called the end point of the segment a और b point क्या कहलाएंगे इस line segment के end point कहलाएंगे clear हुआ तो देखिए अब यहां पे यह girl आपके class की क्या बता रही है line segment की definition बता रही है एक proper definition क्या होगी उसको हम read कर लेते है line segment is a part of a line line segment क्या है एक line का part होता है that is bounded by two distinct end points जिसमें क्या होते हैं दो अलग-अलग क्या होते हैं end point होते हैं जहां line खतम हो रही है end contains every point on the line between its end points और end points के बीच में जितने भी points हैं यहां पर क्या होगी वो line होगी a close line segment include both end points अब यहां पर अगर दो end points है तो इसको हम और क्या बहुत सकते हैं closed line segment दोनों तरफ से क्या close है बंद है दोनों तरफ से end point है वहां कि उस points पर जाके वो क्या हो रही है खतम हो रही है उसके आंगे वो line exceed नहीं हो रही है clear हुआ चलिए आंगे बढ़ते हैं इसमें आंगे और क्या दिया हुआ है यहां एक question दिया है practice का आपकी बुक में कि name the line segment is a the end point of each line segment तो वहां पर एक figure बना है आपकी बुक में इस तरीके का देखिएगा जहां पर यह point A है यह point B है और यह point क्या है C है तो बोला है कि इस line segment को क्या करा आप नाम दो और क्या A end point है दोनों line segments का तो यहां पर बताएगे line segment कौन-कौन से बन रहे है तो देखिए एक तो यह बन रहा है A से B तक तो A और B इसके end points हो गए और एक देखिए यह भी बन रहा है A से C तक तो जिसके end points क्या है A C तो इस line का नाम क्या हो जाएगा A, B या फिर B, A इस line का नाम क्या हो जाएगा A, C या फिर C, A, दोनों में से कुछ भी नाम बोल सकते हूं अब उन्होंने पूछा है कि Is A, क्या A end point है दोनों ही line segment का तो देखो जो A भी line segment है उसका भी end point A है और जो segment, दोनों ही line segment का एक-एक end point क्या है ये तो है ही है, clear हुआ तो ये हमारा क्या हो गया एक practice question हो गया जो आपकी book में दिया हुआ था, आंगे देखिए इसके आंगे आपके book में दिया है line तो अभी हमने पढ़ लिया कि line segment क्या होता है, क्या होता है line segment ऐसी line जो दोनों तरफ से जिसमें क्या हो end points हो, यानि कि खतम हो रही हो तो फिर line क्या होता है line अलग है क्या line segment से ये हम जानेंगे, अगले lecture में line topic पढ़ेंगे हम तब तक आप यहाँ line segment तक की सारी कहानी revise कर के रखिएगा और आप visit कर सकते हैं हमारी official website जो की है magnatebrains.com वहाँ आपको complete course के video lectures के साथ सार, notes भी available है systematic manner में and daily updates के लिए आप visit करते रहें Magnate Brains YouTube चैनल का community section, thank you so much and bye-bye